Welcome friends हमारे यूट्यूब चैनल success adda91 में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। फ्रेंड्स जितनी भी क्वेश्चन है सभी जियोग्राफी से संबंधित हैं, Gk से संबंधित क्वेश्चन है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। Which water strait connect the Indian Ocean and the Red Sea? Guess करें यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। हिंद महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? बताना है आपको। Which water strait connect the Indian Ocean and the Red Sea? Hind महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो यहाँ पे ऑप्शन आपका ए राइट होगा, बाब अल मंदब। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा। ठीक है, ये जल संधि हिंद महासागर और लाल सागर को जोड़ती है। चलिए यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं। The Bab el Mandeb strait connect the Indian Ocean and the Red Sea. Hind महासागर और लाल सागर को बाब अल मंदब जल संधि जोड़ती है। Detail of other option are as follow. ठीक है, अन्य विकल्पों का विवरण इस प्रकार है। स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, हार्मुज की जो जल संधि है वो Persian Gulf and Gulf of Oman, फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है, जो आपकी हार्मुज जल संधि है। अब यहाँ पे बोस्पोरस स्ट्रेट, जो बोस्पोरस जल संधि है वो किसको जोड़ती है? बोस्पोरस स्ट्रेट। तो देखिए यहाँ पे Black Sea and Sea of Marmara. ठीक है, तो ये क्या करती है, जो आपकी बोस्पोरस की जल संधि है काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ती है। अब यहाँ पे आपका लास्ट है मलक्का जल संधि। ठीक है, मलक्का वाटर ट्रीटी। ठीक है, मलक्का वाटर ट्रीटी, जो मलक्का की जल संधि है ये किसको जोड़ने का काम करती है? तो देखिए ये जोड़ती है Andaman Sea and Andaman Sea and South चीन सागर। ठीक है, साउथ चाइना सागर। ठीक है, चीन सागर यानी कि अंडमान सागर एवं दक्षिण चीन सागर को जोड़ती है मलक्का की जल संधि। ठीक है, ये तो क्लियर हो गया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो है आपकी स्क्रीन पर, पढ़े क्वेश्चन को। The Persian Gulf does not form does not form a border. बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। फारस की खाड़ी की सीमा नहीं बनाती है।
तो फारस की खाड़ी की, फारस की खाड़ी है वो सीमा नहीं बनाती है। कहा जा रहा है कि the Persian Gulf does not form a border. फारस की खाड़ी, जो फारस की खाड़ी है वो सीमा नहीं बनाती, तो किसके साथ सीमा नहीं बनाती है बताना है आपको। गेस करें क्या होगा इसका right answer. The Persian, the Persian Gulf does not form a border. तो देखिए यहाँ पे फ्रॉम ओमान, ठीक है, फ्रॉम ओमान, ओमान के साथ सीमा नहीं बनाती। जो पर्शियन की खाड़ी है वो ओमान के साथ में सीमा नहीं बनाती, बट कुवैत, इराक, बहरीन इनके साथ में सीमा बनाती है। बहरीन के साथ बनाती है, इराक के साथ और कुवैत के साथ बनाती है, बट ओमान के साथ ये सीमा नहीं बनाती है। तो यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं। The Persian Gulf does not border Oman, ठीक है, ओमान के बॉर्डर को नहीं छूती है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन नंबर तीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर तीन को पढ़ें, पढ़ लें अच्छे से। Strait of Hormuz is found in, Hormuz जल संधि पाई जाती है। देखिए आप अभी आप पढ़ चुके हैं, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। हार्मुज जल संधि पाई जाती है किसके किसके बीच में पाई जाती है हार्मुज जल संधि? तो पहले देखिए पढ़ लें, ऑप्शन अच्छे से पढ़ लें। Between the Black Sea and the Dead Sea, कहा जा रहा है कि ऑप्शन ए काला सागर और मृत सागर के बीच में हार्मुज जल संधि जो पाई जाती है वो काला सागर और मृत सागर के बीच में पाई जाती है। अगला ऑप्शन पढ़ें, between the Persian Gulf and the Gulf of Oman. तो देखिए आगे हमें पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। फारस की खाड़ी तथा ओमान की खाड़ी के बीच में जो हार्मुज जल संधि है वो सीमा बनाती है। हार्मुज जल संधि किन के बीच पाई जाती है? तो आपकी फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी के बीच में पाई जाती है। तो चलिए हम यहाँ पे एक्सप्लेन देख लेते हैं। The Strait of Hormuz is located between the Persian Gulf and the Gulf of Oman. ठीक है, हार्मुज की जलसंधि फारस की खाड़ी तथा ओमान की खाड़ी के मध्य अवस्थित है। ठीक है, यह सीमा बनाती है, इसी के साथ के बीच में स्थित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चार नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़े अच्छे से। When was Macau island transfer to China? Question बहुत अच्छा है, पढ़े क्वेश्चन को। और देखिए सभी previous year में पूछे गए क्वेश्चन है, तो अच्छे से पढ़े हैं। When was Macau island transfer to China? कहा जा रहा है कि मकाऊ द्वीप जो है वो चीन को स्थानांतरित किया गया था, कब किया गया था?
मकाऊ द्वीप को, जो मकाऊ द्वीप है उसको चीन को स्थानांतरित कर दिया गया था, ये कब हुआ था ऐसा बताएं आप, ये क्या होगा इसका राइट आंसर। सन भी दिए गए हैं आपके, ऑप्शन भी दिए हैं, ऑप्शन राइट आंसर गेस करें आप, चूज करें कौन सा ऑप्शन राइट होगा। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट होगा, नाइनटी, नाइनटीन नाइन्टी नाइन, ठीक है, उन्नीस सौ निन्यानवे, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में। तो कहा जा रहा है कि मकाऊ द्वीप जो है वो चीन को स्थानांतरित कर दिया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें जरा, explain. The Macau, the Macau peninsula is connected, the Macau peninsula is connected mainland China. कहा जा रहा है कि मकाऊ द्वीप चीन का मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है। जो मकाऊ द्वीप है वो चीन की मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है, मेनलैंड ऑफ चाइना, ठीक है, चाइना की मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ है। Under an agreement reached after length, length, lengthy, तो देखिए यहाँ पे lengthy negotiations Portugal officially handed over the island to China in December 1999। कहा जा रहा है कि the Macau peninsula is connected to mainland China under an agreement reached after lengthy negotiations Portugal officially handed over the island to China in December 1999। तो बताएं यहाँ पे क्या होगा, 1999, ठीक है। यहाँ पे कहे, कहा जा रहा है कि लंबी वार्ताओं के बाद, बहुत ज़्यादा लंबी वार्ता हुई, बातचीत हुई, उसके बाद समझौते के तहत पुर्तगाल ने, उसके बाद समझौता हुआ, समझौते के तहत पुर्तगाल ने इस द्वीप को दिसंबर 1999 में आधिकारिक तौर पर चीन को सौंप दिया, ठीक है। इतना तो समझ में आ गया होगा कि मकाऊ द्वीप को चीन की मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ, जो मकाऊ द्वीप है वो चीन की मुख्य भूमि, भूमि से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और लंबी वार्ता चली, काफ़ी दिन तक लंबी वार्ता चली। वार्ता के बाद जो समझौता हुआ उसके तहत क्या हुआ कि पुर्तगाल था, क्योंकि जो मकाऊ द्वीप है पहले पुर्तगाल के अंडर में आता था, ठीक है, उस पर लंबी वार्ता चली, उसके बाद समझौता हुआ, तब पुर्तगाल ने क्या किया कि इसे दिसंबर 1999 में आधिकारिक तौर पर चीन को सौंप दिया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 5 है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को, क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से। Where are the Balearic island located, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। सिंपल क्वेश्चन है। बलियारिक द्वीप समूह कहाँ स्थित है, पूछा जा रहा है बलियारिक द्वीप समूह कहाँ स्थित है। Where are the Balearic island located, guess करें कहाँ पे है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर बताएं क्या होगा।
तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए राइट होगा, मेडिटेरियन सी। ऑप्शन ए आपका राइट होगा, मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर में, ठीक है, भूमध्य सागर में। Where are the Balearic Island located? तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर में। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं। The Balearic Island are located in the western Mediterranean Sea off the coast of Spain. It is an autonomous division of Spain. कहा जा रहा है कि बालियारिक जो द्वीप समूह है वो पश्चिमी भूमध्य सागर में स्पेन तट के पास स्थित है। The Balearic Island are located in, in the western Mediterranean Sea off the coast of Spain. Balearic द्वीप समूह ये पश्चिमी भूमध्य सागर में स्पेन तट पर स्थित है। It is an autonomous division of Spain. यह स्पेन का स्वायत्त प्रभाग है, यह स्पेन का स्वायत्त प्रभाग है, ऑटोनोमस डिवीजन ऑफ स्पेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपकी स्क्रीन पर, ये रहा। पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से, सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, अच्छे से आंसर दें। पहले क्वेश्चन को पढ़ लें, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। On which river is the world's largest river island? बताएं क्या होगा इसका right answer. Which river is the world's largest river island? Guess करें किस नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप स्थित है। कहा जा रहा है कि किस नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप स्थित है। सिंपल क्वेश्चन है, आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। देखिए जितने भी क्वेश्चन है सभी भूगोल से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है, और बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, जितने भी हैं सभी पूछे गए क्वेश्चन है previous year में। On which river is the world largest river island? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, ब्रह्मपुत्रा, ठीक है, ऑप्शन सी राइट होगा, ब्रह्मपुत्रा। कहा जा रहा है किस नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप स्थित है, तो यहाँ पे माजुली, ठीक है, माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में स्थित है। तो यहाँ पे आप ब्रह्मपुत्रा होगा, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देख लें कि Majuli island is the world's largest fresh water river island system located in the middle of the Brahmaputra river. कहा जा रहा है कि माजुली जो द्वीप है, माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में स्थित विश्व का सबसे बड़ा ताजे पानी का जो नदी द्वीपी तंत्र है, ठीक है, ताजे पानी का नदी द्वीपी तंत्र, यहाँ पे सिस्टम, ठीक है, सिस्टम दे दिया गया ना, आइसलैंड सिस्टम।
कहा गया है कि नदी द्वीपीय तंत्र है। माजुली जो द्वीप है वो ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में स्थित है और विश्व का सबसे बड़ा ताजे पानी, ठीक है, फ्रेश वाटर, यहाँ पे फ्रेश वाटर रिवर, ताजे पानी की नदी द्वीपीय तंत्र है यहाँ पे, ठीक है। Fresh water island system located in the middle of the Brahmaputra river. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, सेवन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर देंगे। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, पढ़ें क्वेश्चन को, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Which of the following is an island continent, बताएं क्या होगा इसका right answer. Seven number question है, which of the following is an island continent, निम्न में से कौन एक द्वीपीय महाद्वीप है? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्न में से कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप है, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया दिया गया है ये द्वीपीय महाद्वीप है, ऑस्ट्रेलिया द्वीपीय महाद्वीप है। Which of the following is an island continent, निम्न में से कौन एक द्वीपीय महाद्वीप है। अब यहाँ पे हम समझ लेते हैं एक्सप्लेन से इसे, ठीक है। The continent of Australia is an island continent, ठीक है। कहा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप एक द्वीपीय महाद्वीप है। It is the smallest continent in the world in terms of size. कहा गया कि यह आकार की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है, यदि आकार की दृष्टि से देखा जाए तो यह दुनिया का अर्थात विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। इतना समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर एट की ओर। तो ये रहा क्वेश्चन एट आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। क्वेश्चन नंबर एट है, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है, the island of which Kalimantan is a part is. The island of which Kalimantan is a part of. कहा जा रहा है कि कालीमंतन जिस द्वीप का अंग है वह कौन सा है, किस द्वीप का अंग है ये कालीमंतन द्वीप किस द्वीप का अंग है, तो आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर। गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, बताएं कालीमंतन किस द्वीप का अंग है। तो देखिए अगर जिसने भी पढ़ा होगा या पढ़ रहे होंगे, तैयारी की होगी नॉन नर्सिंग सब्जेक्ट की या फिर भूगोल पढ़ा होगा तो उसको पता होगा, ठीक है, क्योंकि जो और ये चीज़ें उन्हीं को पता होंगी जो पीसीएस लेवल की तैयारी कर रहे हैं, UPPSC की तैयारी कर रहे हैं स्पेशल, ठीक है, क्योंकि इस तरह से जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन क्योंकि UPPSC STAFF NURSE STAFF NURSE में ही पूछा जा सकते हैं, ठीक है। बाकी किसी में इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछा जाते क्योंकि बहुत ही ज़्यादा अंदर से क्वेश्चन पूछ लिया जाते हैं यूपीपीएससी में। तो यूपीपीएससी में जिसने तैयारी की होगी, अच्छे से तैयारी की होगी नॉन नर्सिंग सब्जेक्ट की, क्योंकि नॉन नर्सिंग सब्जेक्ट को हल्के में मत लें, ठीक है, हल्के में मत लें नॉन नर्सिंग सब्जेक्ट को, क्योंकि तीस नंबर की आती है, ठीक है, तीस नंबर की आपकी Gk आती है, उसी में छः सात क्वेश्चन, पाँच छः क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं मैथ के। बाकी टोटल आपकी जो होती है पच्चीस छब्बीस नंबर की, लगभग चौबीस नंबर तक की होती है, वो टोटल Gk ही पूछी जाती है, ठीक है। Gk और बीस क्वेश्चन जो होते हैं आपके हिंदी से होते हैं, तो जो फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं ये आपके काफ़ी लेंथी हो जाते हैं आप लोगों के लिए, क्योंकि आप नर्सिंग से नर्सिंग जो है सब्जेक्ट है वो तो आप बराबर पढ़ते रहते हैं, बट आप इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देते हैं और इन्हीं में आप फेल हो जाते हैं, ठीक है। इस वजह से फोकस आपको इन्हीं में करना है। The island of the the island of which Kalimantan is a part of is, देखिए बोर्नियो द्वीप समूह, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे आपका बी राइट होगा, बोर्नियो। कालीमंतन जिस द्वीप का अंग है वह कौन सा है, तो ये बोर्नियो द्वीप का अंग है जो है कालीमंतन है आपका, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं। The Kalimantan region of Indonesia is part of the island of Borneo. कहा गया कि इंडोनेशिया का कालीमंतन क्षेत्र बोर्नियो द्वीप का अंग है। The Kalimantan region of Indonesia is part of the island of Borneo. Indonesia का कालीमंतन जो क्षेत्र है वो बोर्नियो द्वीप समूह का अंग है, द्वीप का अंग है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़े क्वेश्चन को, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, अच्छे से पढ़ ले पहले, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। मेडागास्कर, देखिए पढ़ने से Madagascar is the largest island, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप समूह है, सॉरी यहाँ पे द्वीप समूह नहीं द्वीप है। Madagascar is the largest island, ठीक है, यहाँ पे ग्रुप की बात नहीं हुई, ठीक है, यहाँ पे द्वीप की बात हुई केवल। मेडागास्कर का सबसे, मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप है। अब ये कहाँ का सबसे बड़ा द्वीप है? In the Indian Ocean, in the Pacific Ocean, in the in the Bay of Bengal, in the Red Sea. अब आपको बताना है कि हिंद महासागर का, प्रशांत महासागर, बंगाल की खाड़ी या फिर लाल सागर। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट होगा आंसर ए, ठीक है, इन दी इंडियन सी, ठीक है, हिंद महासागर। ये कहाँ है? Indian, in the Indian Ocean, जो आपका इन दी इंडियन ओशियन है इसे हिंद महासागर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। जो मेडागा मेडागास्कर है, ठीक है, मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप समूह कहाँ का, तो ये हिंद महासागर का है, इंडियन ओशियन का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा द्वीप है, ठीक है, मेडागास्कर हिंद महासागर में स्थित है। तो चलिए यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं।
Madagascar island is located in the south west of the Indian Ocean. कहा जा रहा है कि जो मेडागास्कर द्वीप है वो हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है। मेडागास्कर द्वीप जो है वो हिंद महासागर के दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है। To its, to its east lies, तो देखिए यहाँ पे east lies Mauritius and to its west lies the country of Mozambique adjacent to the mainland of Africa. कहा जा रहा है कि जो आपका Madagascar island is located in the south west of the Indian Ocean, आप इतना तो समझ गए थे, ठीक है। अब यहाँ पे आगे पॉइंट समझ लें कि to its east lies Mauritius and to its west lies the country of Mozambique adjacent to the mainland of Africa. देखिए जी, ये मॉरिशस लिखा हुआ है, ठीक है, ऐसे अच्छे से देख लें क्योंकि स्पेलिंग में आप लोगों को मिस्टेक हो सकती है, क्योंकि आप लोग, अ, मेडिकल के कन-, अ, स्टूडेंट हैं, कैंडिडेट्स हैं, तो आपको समझ में नहीं आएगा कि यहाँ पे ये मॉरिशस लिखा हुआ है, M A U R I T I U S, ठीक है, ये मॉरिशस है। तो ये कहा गया है कि इसके पूर्व में मॉरिशस तथा पश्चिम में अफ्रीका की मुख्य भूमि में लगा मोजाम्बिक देश अवस्थित है। इसका मतलब जो अभी हमने बताया, ठीक है, इतने का जो मतलब है वो है कि इसके पूर्व में मॉरिशस तथा पश्चिम में क्या है कि पश्चिम में अफ्रीका की मुख्य भूमि से लगा एक देश है जो जिसे मोजाम्बिक कहा जाता है, ठीक है, मोजाम्बिक अवस्थित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, सिंपल क्वेश्चन है, आंसर दें। कहा जा रहा है कि which statement is not correct, कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट नहीं है, बाकी सभी करेक्ट हैं, एक ही स्टेटमेंट इसमें गलत होगा जो करेक्ट नहीं है। आपको बताना है कौन सा कथन सही नहीं है, ठीक है। अब आपको बताना है, पढ़ें ऑप्शन पढ़ें, देखिए ऑप्शन पढ़ेंगे तभी आपको समझ में आएगा, वैसे तो आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि आप लोगों ने भूगोल नहीं पढ़ी है, ठीक है, क्योंकि आप, अ, नर्सिंग सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं, नर्सिंग के स्टूडेंट हैं, तो अगर नहीं पढ़ी है तो आप पढ़ लें। Which statement is not correct, तो देखिए यहाँ पे जो फाकलैंड है, यहाँ पे फाकलैंड जो ऑप्शन ए है आपका यही गलत है। Falkland, Falkland island are located in the Indian Ocean, ठीक है, ये चीज़ गलत है। यहाँ पे दक्षिण अटलांटिक महासागर में स्थित है, ठीक है, जो आपका फाकलैंड ये म-, हिंद महासागर में नहीं है, ठीक है, दक्षिण अटलांटिक महासागर में है, तो ये आपका ऑप्शन ए गलत हो जाएगा। बाकी देखिए जो, अ, बाकी सभी करेक्ट है। Namibia is, uh, is located in Africa, जो नामीबिया है वो अफ्रीका में लोकेटेड है, अफ्रीका में स्थित है।
जो आपका देखिए Nicaragua is a Central America, Madhya America में निकारागुआ मध्य अमेरिका में स्थित है। और जो आपका Yemen is an Asia, Yemen कहाँ है? एशिया में, ठीक है, यमन एशिया में। आप लोग नक्शा देख लिया करें, नक्शे से काफ़ी क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो नक्शे से कंप्लीट हो जाते हैं। अगर आप अच्छे से नक्शा आप देख पाएँ, यदि नक्शा देख पाएंगे तो हम, अ, लगभग सेवेंटी परसेंट या फिफ्टी, फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट तक Gk कंप्लीट हो जाती है नक्शे से, ठीक है, यदि देखने का नज़रिया अच्छा है तो। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेन देखें, फाकलैंड, ठीक है, देखिए Falkland archipelago is about 483 kilometre from the coast of South American South South America continent in the South Atlantic Ocean is located far away. The remaining statement are correct. कहा जा रहा है कि, अ, फाकलैंड जो द्वीप समूह है, ठीक है, दक्षिण अटलांटिक महासागर में दक्षिण अमेरिक-, अमेरिका महाद्वीप तट से लगभग कि ये चार सौ तिरासी किलोमीटर दूर स्थित है। ये कहा जा रहा है कि Falkland are, archipelago, archipelago is about four, four hundred eighty three, मतलब चार सौ तिरासी kilometre from the coast of South America, ठीक है, South America continent is the South Atlantic Ocean. कहा जा रहा है कि जो फाकलैंड द्वीप समूह है दक्षिण अटलांटिक महासागर में दक्षिण अमेरिकी द्वीप समूह या महाद्वीप, दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप तट से लगभग यहाँ पे मोस्टली, ठीक है, लग अबाउट, क्योंकि अबाउट, अ, फोर हंड्रेड एट्टी थ्री दिया गया है तो यहाँ पे लगभग चार सौ तिरासी किलोमीटर दूर स्थित है। बाकी यहाँ पे कहा गया है it remaining statement are correct, जितने भी और बाकी जितने भी यहाँ पे दिए गए हैं वो सभी करेक्ट है। तीनों ऑप्शन नीचे जो, नीचे जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं नामीबिया और निकारागुआ यमन, ये बाकी सही है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है इलेवन नंबर क्वेश्चन पढ़े, Fiji island is located in, Fiji island is located in, पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से। फ्री फिजी जो आइसलैंड है इज लोकेटेड इन, फिजी द्वीप समूह अवस्थित है, बताएं कहाँ अवस्थित है फिजी द्वीप समूह। तो देखिए यहाँ पे फिजी जो द्वीप समूह है वो ऑप्शन बी आपका राइट होगा, ठीक है, in the Pacific Ocean, in the Pacific Ocean, प्रशांत महासागर में स्थित है। Fiji island is located in, option B आपका राइट होगा, in the Pacific Ocean, option B right है। अब यहाँ पे आप देख लें, एक्सप्लेन देख लें कि Fiji is an island nation in the southern Pacific Ocean. कहा जा रहा है कि फिजी दक्षिण प्रशांत, प्रशांत महासागर का एक द्वीपीय राष्ट्र है। Fiji is an island nation in the southern Pacific Ocean. Fiji दक्षिणी प्रशांत महासागर का एक द्वीपीय राष्ट्र है। It is located easy of Vanuatu, ठीक है, West of Tonga and south of Tuvalu. कहा जा रहा है कि यह वनुआतु, ठीक है, यह वनुआतु के पूर्व में, ठीक है, यह वनुआतु के पूर्व में टोंगा के पश्चिम तथा तुवालू के दक्षिण में स्थित है। देखिए काफी टफ हो जाता है, ठीक है। It is located, it is located east of Vanuatu, west of Tonga and south of Tuvalu. यह वनुआतु के पूर्व में, वनुआतु के पूर्व और टोंगा के पश्चिम तथा तुवालू के दक्षिण में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, ये आपकी स्क्रीन पर पढ़े क्वेश्चन को, डियागो गार्सिया, ठीक हो। Where is Diego Garcia located? पढ़े इसे अच्छे से। Where is Diego Garcia located? Diego Garcia कहाँ स्थित है? आपको बताना है डियागो गार्सिया कहाँ स्थित है, कौन से सागर में स्थित है डियागो गार्सिया? डियागो गार्सिया कौन से सागर में स्थित है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए राइट होगा, इंडियन ओशियन, ठीक है। डियागो गार्सिया इंडियन ओशियन में स्थित है, मतलब कि हिंद महासागर में स्थित है। डियागो गार्सिया हिंद महासागर में स्थित है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देखते हैं कि Diego Garcia is located in the Indian Ocean, मतलब हिंद महासागर में स्थित है डियागो गार्सिया। क्वेश्चन को फिर से पढ़, सॉरी यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से। The largest island in the world is, बताएं क्या होगा इसका right answer. Question number thirteen है, the largest island in the world, संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? वेरी सिंपल क्वेश्चन है, ग्रीनलैंड, ठीक है। संसार का, विश्व का सबसे बड़ा जो द्वीप है वो ग्रीनलैंड है। चलिए हम यहाँ पे एक्सप्लेन देखते हैं। ये देखिए एक्सप्लेन रहा आपकी स्क्रीन पर। The largest island in the world is the Greenland, ठीक है। The largest island in the world is Greenland. संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह जो द्वीप है वो ग्रीनलैंड है। संसार का सबसे बड़ा जो द्वीप है वो ग्रीन ग्रीनलैंड है। The area of all of the above mentioned island is and as follows. कहा जा रहा है कि उपर्युक्त सभी द्वीपों का क्षेत्रफल इस प्रकार है। अब यहाँ पे देख लें, ग्रीनलैंड डेनमार्क, ठीक है, ग्रीनलैंड कहाँ है? डेनमार्क में स्थित है। तो अब यहाँ इसका जो क्षेत्रफल है वो देख लें स्क्वायर किलोमीटर में। तो देखिए इक्कीस लाख तीस हज़ार आठ सौ स्क्वायर किलोमीटर है किसका? ग्रीनलैंड का जो क्षेत्रफल है। अब यहाँ पे न्यू गुआ, न्यू गुनिया, ठीक है, यहाँ पे न्यू गिनी जो है आपका न्यू गिनी, ठीक है, इसका देखिए सात लाख पचासी हज़ार सात सौ तिरपन स्क्वायर किलोमीटर है जो एरिया है। बोर्नियो का देखिए सात लाख अड़तालीस हज़ार एक सौ अड़सठ किलो स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मालागासी या, या फिर से मेडागास्कर कहा जाता है, ठीक है, मालागासी का अथवा या मेडागास्कर, कोई कोई मालागासी कहता है या फिर कुछ लोग मेडागास्कर कहते हैं। तो इसका जो है पाँच लाख सत्तासी हज़ार सात सौ तेरह किलो स्क्वायर किलोमीटर है, पाँच लाख सत्तासी हज़ार सात सौ तेरह स्क्वायर किलोमीटर है।
अब कहा जा रहा है कि इट इज़ नोट वर्थ, ठीक है, worthy, it is, it is not worthy, इसका मतलब उल्लेखनीय है। नोट वर्दी का मतलब होता है उल्लेखनीय। It is noteworthy that these four are the largest island in the world in term of area. कहा जा रहा है कि उल्लेखनीय है कि ये चारों विश्व के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़े द्वीप हैं। ठीक है, ठीक है, ये जो चारों द्वीप जो दिए गए हैं विश्व के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़े द्वीप हैं ये चारों, जो मैंने अभी बताया आपको। ग्रीनलैंड हो गया, न्यू गिनी हो गया, बोर्नियो हो गया, और आपका जो मेडागास्कर जिसे मेगास मे, मेलागासी कहा जाता है, ये चारों जो हैं आपके द्वीप, ये विश्व के सबसे बड़े, ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि कहा जा रहा है कि चारों विश्व के क्षेत्रफल की दृष्टि सबसे सबसे बड़े द्वीप हैं। अब हम यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, मार्मा गोवा, ठीक है, Marmagoa port is located in, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका right. Marmagoa port is located at, बताएं यहाँ पे क्या होगा। मार्मा गोवा पत्तन स्थित है, मार्मा गोवा पत्तन कहाँ पे स्थित है? Marmagoa port is located at, तो यहाँ पे देखिए गोवा, ठीक है, ये आ, उससे ही समझ में आ गया, क्वेश्चन ही बता रहा है गोवा, मार्मा गोवा, ठीक है, तो यहाँ पे इन गोवा, गोवा में स्थित है, जो ये पत्तन है मार्मा गोवा पत्तन गोवा में स्थित है। एक्सप्लेन देख लें यहाँ पे। Marmagoa port is located in in the state of Goa at the south of the Zuari river. यहाँ पे कहा है जुआरी, ठीक है, इसे जुआरी रिवर होता है, ठीक है। मार्मा गोवा पत्तन जुआरी नदी के मुहाने पर गोवा राज्य में अवस्थित है। मार्मा गोवा जो पत्तन है जुआरी नदी के मुहाने पर, मतलब गोवा राज्य में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विच स्टेटमेंट इज करेक्ट, कहा जा रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट है। अब आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सा कथन सही है, बताना है आपको। तो देखिए बाकी तो ये हल्दिया इज, हल्दिया उड़ीसा में, तो ये तो गलत हो गया, ठीक है, हल्दिया उड़ीसा में नहीं है, हल्दिया पश्चिम बंगाल में है। जो ये हल्दिया है ये पश्चिम बंगाल में है। यहाँ पे पत्तन की अगर बात की जा रही है, ठीक है, बंदरगाहों की बात यहाँ पे की जा रही है, तो ये बंदरगाह हल्दिया बंदरगाह है, ये उड़ीसा में नहीं है, ये पश्चिम बंगाल में है, ठीक है, वेस्ट बंगाल में है। और पारादीप जो यहाँ पे पारादीप दिए, ये पश्चिम बंगाल में नहीं है, पारादीप उड़ीसा में है, ठीक है। पारादीप कहाँ पे? उड़ीसा में, ये पश्चिम बंगाल पे नहीं है, ठीक है। तो आपके ये भी रॉन्ग हो गया आपका, ये भी रॉन्ग हो गया, क्योंकि दोनों गलत पहले से ही गलत हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया कांगड़ा, ठीक है, कांडला, कांडला is in Gujarat. तो यही सही है आपका ऑप्शन सी यहाँ पे सही है, Kandla is in, is in Gujarat. कांड, जो कांडला है वो आपका गुजरात में स्थित है। और जो आपका अभी आपने बताया थी माम, मार्मा गोवा, मार्मा गोवा is in Karnataka नहीं है, यहाँ पे गोवा में है, ठीक है। मार्मा गोवा कर्नाटका में नहीं है, गोवा में स्थित है। तो बट यहाँ पे आज यहाँ पे स्टे-, करेक्ट स्टेटमेंट की बात की गई, विच स्टेटमेंट इज करेक्ट, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा कि Kandla is in Gujarat, is in Gujarat, Kandla Gujarat में, जो कांड-, कांडला बंदरगाह है वो गुजरात में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे पहले एक्सप्लेन देख लें, हालांकि मैंने बता दिया, एक्सप्लेन देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, <clears throat> जितने भी ये थे एक्सप्लेन मैंने कर दिए। The correct, uh, location of the port given blue question is and follows. देखिए हल्दिया वेस्ट बंगाल, पारादीप उड़ीसा, कांडला गुजरात, मार्मा गोवा गोवा में स्थित है। अब यहाँ पे हम, अ, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। Sixteen number question, where was the first nuclear power station established in India? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, पूछा भी जाता है। तो बताएं, देखिए लास्ट क्वेश्चन हमारा जो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, हमारा लास्ट क्वेश्चन है। कह रहा कहा जा रहा है कि भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ हुई है? Where was the first nuclear power station established in India? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे, अ, ऑप्शन सी राइट होगा, तारापुर। देखिए इसमें देखिए, अ, पांच ऑप्शन दे दिए गए हैं, कलपक्कम हो गया आपका, Kota, Tarapur, Narora, none of these. ठीक है, पांच ऑप्शन दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी आपका राइट होगा, तारापुर महाराष्ट्र। ये जो तारापुर है ये आपका मुंबई में है, ठीक है, महाराष्ट्र में है, ठीक है, मुंबई की राजधानी जो है महाराष्ट्र में है, ठीक है, मुंबई, ठीक है, महाराष्ट्र में, मुंबई की जो राजधानी महाराष्ट्र वहाँ पे है, ठीक है। तारापुर कहा जा रहा है कि जो भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की जो स्थापना हुई थी वो तारापुर महाराष्ट्र में हुई थी। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, महाराष्ट्र, ठीक है, महाराष्ट्र में। तो, उम, फ्रेंड्स यहाँ पे हम एक्सप्लेन भी देख लें पहले, ठीक है। The first nuclear power station in India was established at Tarapur Maharashtra. ठीक, भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन तारापुर महाराष्ट्र में स्थापित किया गया। अब यहाँ पे with the commissioning of Tarapur atomic power station in the year 1969, कहा जा रहा है कि जो तारापुर परमाणु विद्युत गृह के वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से चालू हो जाने से वो चा-, चालू हो जाने से भारत में क्या कर रहा है कि India came on the nuclear emergency map of the world.
जो तारापुर परमाणु विद्युत गृह के गृह के वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर उनहत्तर में चालू हो जाने से भारत में विश्व के नाभिकीय ऊर्जा का मानचित्र पर आ गया है। ठीक है, ये उन्नीस सौ उनहत्तर में चालू हो गया था, इस वजह से ये क्या है कि विश्व के मानचित्र पर आ गया है। ठीक है, तारापुर ये महाराष्ट्र में है और ये पहला पावर स्टेशन है। ठीक है, पहल, पहला न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन है आपका ये, इस वजह से ये वर्ल्ड के नक्शे में है। ठीक है, यहाँ पे कहा गया है एनर्जी, ठीक है, nuclear energy map on the world, ये वर्ल्ड के नक्शे में भी है।